Hello guys and welcome to codes.soabism. आज मैं अपनी वीडियो में आपको Cprogramming में कुछ और नई चीज़ों के बारे में बताने वाला हूँ। हमने Cprogramming में बहुत कुछ पढ़ लिया है और ये हमारा Cprogramming का फोल्डर है जहाँ पे हम फाइल्स आज तक बनाते आए हैं और सेव कराते आए हैं। तो यहाँ पर हमारे जितने भी सोर्स कोड होते हैं उनके साथ एसोसिएटेड एक और फाइल होती है और ये हमारी application फाइल है और यही हमारा executable फॉर्म होता है। हमने कोड तो लिख दिया लेकिन हमारा एक दूसरी फाइल बनती है जो हमारी application होती है और इसका जो एक्सटेंशन होता है वो डॉट ई एक्स ई होता है जिसे हम executable बोलते हैं। इस application पे की प्रॉपर्टीज पे आप जाओगे तो इस प्रॉपर्टीज में यहाँ पर देखो ये डॉट ई एक्स ई फाइल है और यही हमारी executable फाइल होती है। और यहाँ देखो ये जितनी भी फाइल्स है सबके साथ एक executable फाइल बनी हुई है। अपने vscode में मैं आपको एक नई चीज आज समझाने वाला हूँ। तो यहाँ पर ये जो exe फाइल होती है it contains an executable form for Windows. Windows के जो executable प्रोग्राम होता है वो हमारी exe फाइल होती है। Exe is short for executable. Executable का शॉर्ट फॉर्म है dot exe. Dot exe file जो होती है हमारी, it is the standard file extension used by Windows program. Windows के जो प्रोग्राम्स होते हैं उनका स्टैंडर्ड फाइल एक्सटेंशन होता है डॉट ई एक्स ई। और आज मैं ये शॉर्ट वीडियो इसीलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं आपको application रन कराना और डॉट ई एक्स ई फाइल्स के बारे में बताना चाहता था। यहाँ पर देखो हमने S T D I O dot H file include कराई है और यहाँ पर conio.h, यहाँ पर ये conio.h हम फर्स्ट टाइम देख रहे हैं। conio होता क्या है, कंसोल इनपुट आउटपुट होता है और इसके अंदर कुछ डिफाइंड फंक्शंस होते हैं और उनमें से ही एक फंक्शंस को आज हम यूज करने वाले हैं getch function. मान लो ये getch function आपने यूज नहीं किया, ठीक है। getch function वैसे करता क्या है मैं बताता हूँ, आपके आउटपुट को होल्ड करने में काम आता है, ठीक है। getch जहां पर आप लगा दोगे वहां पर आपका प्रोग्राम रुक जाएगा और आप जब एंटर प्रेस करोगे तब आपका प्रोग्राम वहीं से चलना शुरू होगा। अब देखो यहाँ आपने हेलो वर्ल्ड किया है, आपने एंटर करा दिया तो ये हेलो वर्ल्ड चल गया और हमारा प्रोग्राम खत्म हो गया। अब यहाँ पर getch का आप यूज करो, ठीक है, और अब इसे रन कराओ तो यहाँ हेलो वर्ल्ड के बाद ये रुक गया। अब आप एंटर करोगे तो ये पूरा चल गया और खत्म हो गया। अब मान लो इसी लाइन को आप क्लोन कर लो नीचे, मतलब आप कॉपी कर लो नीचे और बीच में getch को कर दो तो यहाँ हेलो वर्ल्ड नीचे आ गया। हेलो वर्ल्ड मतलब getch के पहले भी getch के बाद भी है। अब इसे एंटर कराओ तो यहाँ हेलो वर्ल्ड एक बार प्रिंट हो गया, उसके बाद आपने एंटर किया तब ये दूसरी बार प्रिंट हुआ है। और यही हमारे getch का काम होता है, जितना भी आउटपुट हमारा हो चुका है उसे होल्ड करने के यूज में आता है ये। और जनरली जब हम अपने एप्लीकेशंस को यूज करते हैं ना तो एंड में हम getch करते हैं, क्योंकि जब हमारा पूरा प्रोग्राम रन हो गया तो हम होल्ड करना चाहते हैं अपने आउटपुट को और दिखाना चाहते हैं आउटपुट स्क्रीन कि यहाँ पर भाई अभी ये ये हो चुका है। यहाँ पर मान लो ये हम नीचे कर दें, ठीक है, और ये हमारा मान लो कोई बड़ा प्रोग्राम होता, बहुत सारी चीजें होती और एंड में हमने getch कर दिया है। अब देखो आप इसे रन कराओ अभी मैंने इसे सेव नहीं कराया था, फिर से सेव कराकर मैं इसे रन कराता हूँ। आप टर्मिनल किल करो क्योंकि बहुत सारे आउटपुट हो गए हैं। अब इसे मैं रन कराता हूँ। अब देखो ये हेलो वर्ल्ड हेलो वर्ल्ड आ गया, लेकिन यहाँ पर हमारा आउटपुट अभी होल्ड हो रखा है, ठीक है। इसे आप जब तक एंटर नहीं करोगे यहीं पे रहेगा। हमारा प्रोग्राम अभी खत्म नहीं हुआ है। अब हमारा प्रोग्राम खत्म हुआ है जब हमने एंटर दबाया। तो यही getch का काम होता है। अभी getch use नहीं यहाँ पर होता तो क्या ही होता, यहाँ पर hello world hello world print होके यहाँ पर चल खत्म भी हो जाता हमारा प्रोग्राम, रुकता नहीं है। तो इसकी सिग्निफिकेंस क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। यहाँ executable फाइल्स हैं हमारी इतनी सारी, इन सब में देखो आप, मान लो कोई भी आप फाइल रन कराओगे तो ये खुलेगी नहीं, क्योंकि हमने अभी तक getch का यूज नहीं किया है। थोड़ा सा टाइम लगता है। मान लो यहाँ पर कोई ऐसा होगा एंटर कैरेक्टर सी, हमने कैरेक्टर सी एंटर कर देते हैं, ये कोई कैरेक्टर मांग रहा है, मैंने सी एंटर कर दिया, ये वैसे ही खत्म हो गया, ये रुका नहीं, हमारा आउटपुट होल्ड नहीं हुआ। यही इस प्रोग्राम में प्रॉब्लम है। हम अभी स्कैनएफ पे चलेंगे, रुको, स्कैनएफ जो हमारा टेंथ प्रोग्राम था उसमें हम जाएंगे और अभी देखेंगे कैसे होगा। मान लो आप इस प्रोग्राम पे चलो, ये टेंथ हमारा स्कैनएफ था, इस प्रोग्राम पे आप आए, हम देखेंगे कि इस प्रोग्राम में क्या-क्या है। ये, ये बोल रहा है S T D I O dot H F, ये सारी चीजें कमेंट हो रखी है और इसमें अभी बस यही चीज है, enter the character C, scan F percentage C, मतलब ये स्कैन करा रहा है और उसके बाद कैरेक्टर को प्रिंट करा रहा है। तो मान लो ये प्रोग्राम इतना सही है, ये एक कैरेक्टर को इनपुट कराता है और फिर ये प्रिंट कराता है। हमने देखा कि इनपुट कराने के लिए तो ये आ गया क्योंकि वहां हमें कुछ स्कैन करना था, लेकिन प्रिंट नहीं हुआ। ये हुआ इसलिए क्योंकि हमने getch का यूज नहीं किया और जो हमारा आउटपुट था वो होल्ड नहीं हो पाया। और यहाँ पर executable फाइल्स में अगर आउटपुट होल्ड नहीं हो पाता तो वो जो हमारी आउटपुट स्क्रीन आती है वो खत्म हो जाती है और रुकती नहीं है हमारे लिए, वो मिली सेकेंड्स में आ भी जाता है और हमें समझ भी नहीं आता कि हमारा क्या आउटपुट आया है। तो इसीलिए यहाँ पर getch का यूज हम कर सकते हैं। मान लो यहाँ पर मैं इंक्लूड करा दूं अपनी conio.h फाइल, यहाँ पर आप इंक्लूड कर लो conio.h। अब यहाँ पर आप नीचे getch use कर दो। इस जगह पे आपने getch अगर यूज कर दिया तो हमारा क्या होगा, अब अब ये आउटपुट को होल्ड करेगा। आप इसे सेव करा लो। अब अपनी executable फाइल पे चलेंगे हम। पहले इसे यहाँ पर रन करा लेता हूँ एक बार। ये सी हमने दे दिया तो हमारा कैरेक्टर इज सी आ गया। अभी प्रोग्राम खत्म नहीं हुआ है, इसे एंटर करोगे तो हमारा प्रोग्राम खत्म होगा। अब हम यहाँ पर आके देखते हैं, ये टेंथ ये application मैं खोलता हूँ। अब देखो ये मांग रहा है एंटर द कैरेक्टर सी, आप फिर से सी डाल दो तो ये देखो अभी हमारा आउटपुट होल्ड हुआ है। The character C is C, हमारा ये आ चुका है कि अब कैरेक्टर ये है। अब इसे एंटर करोगे तो ये खत्म होगा। और यही प्रॉब्लम्स हमारे सारे प्रोग्राम्स में आने वाली है। आप किसी को भी आप खोलने की कोशिश करोगे, क्योंकि वहाँ पर getch का यूज़ नहीं है, इसीलिए यहाँ पर वो सारे प्रोग्राम्स हमारे कभी खुलेंगे ही नहीं। ये खुला है क्योंकि यहाँ पर हमने स्कैनएफ का यूज़ किया था। यहाँ एंटर अ नंबर ये बोल रहा है, एंटर नंबर वन बोल रहा है, तो यहाँ 123, यहाँ ट्वेंटी फाइव कर लो। हमें पता नहीं है ये प्रोग्राम करने क्या वाला है क्योंकि हम सोर्स कोड नहीं देख रहे हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ ना कुछ स्कैनएफ फंक्शंस का यूज हुआ होगा। इसने पांच नंबर्स मांगे, इसके बाद ये सीधा खत्म हो गया, हमें पता ही नहीं लगा कि हुआ क्या उन पांच नंबर्स के बाद। तो आपको प्रोग्राम्स बना के यहाँ application फाइल्स रन करानी है तो आप getch का यूज करो, अपने प्रोग्राम को होल्ड करो और अच्छे से समझो कि क्या हो रहा है। यहाँ पर हम अभी तक यूज नहीं कर रहे थे क्योंकि टर्मिनल में हमें दिख जाते हैं सारे आउटपुट और ये हटता नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक बार ये प्रोग्राम खत्म हो गया तो वो बंद हो जाती है आउटपुट स्क्रीन और खत्म हो जाता है हमारा प्रोग्राम। इसीलिए हम getch और conio.h समझना चाह रहे थे और मैं आपको बताना चाहता था और executable files का भी मतलब समझाना चाहता था और यहाँ पर एप्लीकेशंस भी दिखाना चाहता था कि कैसे होते हैं हमारे और कैसे बनते हैं। हमारी जो सोर्स फाइल होती है वो हमेशा छोटी होती है, एक के बी की है और उससे एसोसिएटेड application 44 के बी है। तो यही कॉन्सेप्ट है, यही चीज़ें आपको समझानी थी। तो गाइस I hope आपको ये जितना भी कंटेंट मैंने इसमें दिया है वो सब समझ आए हो और बाद में कभी काम आए तो ये चीज़ें यूज़ कर सकते हो। और ये जो हमारा conio.h और getch होता है वो हमारे पुराने जो आईडीज होती थी, जैसे टर्बो सीपीपी में जो बच्चे coding करते हैं उन्हें पता होगा वो getch और conio.h का काफ़ी यूज़ करते हैं अपने आउटपुट्स को होल्ड करने के लिए, नहीं तो हो ही नहीं पाता, वहाँ पर सीधा हमारी कमांड प्रॉम्प्ट से आउटपुट खुलता है, इसीलिए वहाँ पर ये ऐसे होता है। यहाँ पर ये टर्मिनल में रन हो जाता है vscode में, इसलिए हमने getch और conio.h का यूज़ अभी तक देखा नहीं, लेकिन ये बताना मेरे लिए इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने आपको बता दिया। और मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप कमेंट करके बताओगे और मुझे बताओगे कि कैसा आपका एक्सपीरियंस है इस कोर्स के साथ और कैसे आपको चीज़ें अच्छी लग रही है, और जो भी आपके सजेशंस है वो भी आप मुझे बता सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाके मेरे आप मुझे बोल सकते हो या फिर आप मेल कर सकते हो या आप कमेंट सेक्शन में डालोगे तो बेस्ट रहेगा। तो गाइज इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you and I will see you in the next video.